नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Advocate Jitendra. आज के वीडियो में माननीय Supreme Court का बहुत ही महत्वपूर्ण Judgement बताने वाला हूं। इसके अकॉर्डिंग मैं क्लियर करने वाला हूं कि कई बार पत्नी क्या करती है, जल्दबाजी में आईपीसी 498A का केस है जो करवा देती है। अब इस केस के अंदर पति, पति के घर वाले, रिलेटिव जो भी होते हैं उनका नाम है जो उस केस के अंदर लिखवा देती है। तो यहाँ पे ये बहुत ही महत्वपूर्ण Judgement है, इसके अकॉर्डिंग मैं क्लियर करूँगा कि अगर ऐसा कोई भी 498A का केस है तो उसको आप इस Judgement के अकॉर्डिंग है जो quash करवा सकते हैं, उस केस को है जो आप खारिज करवा सकते हैं। तो क्या बात इस Judgement के अंदर कही गई है, यही पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है। बहुत ही महत्वपूर्ण Judgement है, इसलिए आपको अंत तक पूरा वीडियो देखना है, तभी पूरी जानकारी समझ में आएगी। पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को देखने के बाद में आपको शेयर भी करना है। आपके इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस Judgement के अकॉर्डिंग मैं क्लियर कर देता हूँ कि ज़्यादातर पत्नियाँ क्या करती है, आईपीसी 498A के केस में है जो समान रूप से सभी के ऊपर एक जैसे आरोप है जो लगा देती है, किसी का भी स्पेसिफिक रोल है जो नहीं दिखाती है, टाइम डेट पैलेस वगैरह मेंशन नहीं करवाती है। तो यहाँ पे तो ऐसा ही एक मामला माननीय Supreme Court के सामने आता है। माननीय Supreme Court के द्वारा मामले को गहराई से देखा जाता है, ये पाया जाता है कि पत्नी ने इस केस के अंदर जो भी आरोप लगाए हैं तो किसी का भी स्पेसिफिक रोल है जो नहीं दिखाया है। पति के यहाँ पे पेरेंट्स रिलेटिव जो भी हैं इन सभी के ऊपर समान रूप से आरोप लगे हैं, पर यहाँ पे कोई time date palace specific role वगैरह मेंशन नहीं है। यानी कि पत्नी ये बोलती है मेरे पति ने, पति के बहन भाई ने, रिलेटिव ने, इन सभी ने मेरे साथ में बहुत गलत किया है, मेरा हरासमेंट करते थे, मुझे परेशान करते थे, प्रताड़ित करते थे, मुझे खाना नहीं देते थे, मेरे साथ मार पिटाई करते थे, डोरी की डिमांड करते थे, मुझे घर से बाहर निकाल दिए। इस तरीके के तमाम आरोप है जो इस केस के अंदर होते हैं। पर यहाँ पे पत्नी है जो स्पेसिफिक रोल है जो किसी का भी नहीं दिखा पाती है, टाइम डेट पैलेस वगैरह है जो अच्छे से मेंशन नहीं किया, तो यहाँ पे जो भी क्वेश्चन में गए थे पति के बहन भाई रिलेटिव, इन सभी के ऊपर से आईपीसी 498A के केस को है जो quash कर दिया। तो ये जानकारी यहाँ पे समझ में आ गई होगी। ये मैटर नहीं करता है कि आप कहाँ पे रहते हैं, पति के साथ में रहते हैं या फिर नहीं रहते हैं। अगर साथ में भी रहते हैं तो यहाँ पे अगर उस केस के अंदर ये आधार है, स्पेसिफिक रोल अगर किसी का नहीं है उस केस के अंदर, टाइम डेट पैलेस वगैरह अच्छे से अगर मेंशन नहीं करवाया गया है, तो आप इस आधार से भी है जो उस केस को quash करवा सकते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण Judgement है, इसका लिंक है जो इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। यहाँ पे आप क्लिक करके इसको अच्छी तरह से रीड कर सकते हैं, जान सकते हैं कि मामला क्या है। अगर आपके मामले से मिलता हुआ Judgement है तो इस Judgement को यूज करके फायदा उठा सकते हैं। तो फिर आगे मिलेंगे आपसे न्यू वीडियो नए टॉपिक के साथ में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।